Board class seven geography अध्याय पाँच, बिन पानी सब सून। सभी बच्चों के बस में बैठते ही ड्राइवर ने बस स्टार्ट कर दी और बस चल पड़ी। ड्राइवर ने टेप रिकॉर्डर पर गाना चला दिया। गाना बजने लगा, पानी रे पानी तेरा रंग कैसा। सभी बच्चे भी साथ में गाने लगे। गाना समाप्त होते ही अनसुईया मैडम ने कहा, पानी पर गाना तो सुन लिया आपने, मैं आपको पानी की कहानी सुनाती हूँ। सभी बच्चे चौंक पड़े, पानी की कहानी मैडम जल्दी सुनाइए। मैडम कहने लगी, यह कहानी पुराने जमाने की नहीं है, यह कहानी आने वाले दिनों की है। बबलू ने आंखें फैलाकर कहा, आने वाले दिनों की कहानी? मैडम बोली, हाँ, आने वाले दिनों की कहानी। मैडम ने पूछा, आपने पेट्रोल पंप देखा है जहाँ से गाड़ियाँ में डीजल और पेट्रोल भरे जाते हैं? हाँ, सबने कहा हाँ। मैडम कहने लगी, आने वाले दिनों में शहरों में यह सड़कों के किनारे इसी तरह का पंप खुलने खुले खुलेंगे, लेकिन वहाँ पेट्रोल डीजल नहीं बल्कि पानी दिया जाएगा, वह भी मापकर लीटर के हिसाब से। इसके लिए राशन कार्ड भी होगा और पैसे तो लगेंगे ही। क्रियाकलाप, आपके आसपास कौन सी नदियाँ, तालाब, अन्य जल स्रोत है, उनकी सूची तैयार कीजिए। अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर। जलमंडल को दर्शाया गया यहाँ पे। ऐसा क्यों? सबने एक साथ पूछा। मीना तुरंत बोली, अरे इतना भी नहीं जानते, पीने लायक पानी काफी कम होगा और पानी की जरूरत तो सभी को होती है। पानी के लिए हम झगड़ा न करें, इसलिए यह व्यवस्था बनाई जाएगी। लेकिन पानी की कमी कहाँ है, इतनी नदियाँ, तालाब, नहरें, न नल, समुद्र तो हैं ही, ऊपर से बरसात, इतने से तो इतने से तो पानी मिल मिलता ही है। शिल्पा बोली, लेकिन बरसात हमारे यहाँ सालों भर नहीं होती न नहीं होती। सीमा बोली, हाँ मैं बात हाँ मैं मैं हाँ मैं बात तो है। शिल्पा बोली। मैडम बच्चों की बातें सुनकर मुस्कुरा रही थी। उन्होंने टोकते हुए कहा, यही तो बात है बच्चों, पृथ्वी पर इकहत्तर प्रतिशत जलमंडल है जिससे जिन्हें नक्शे पर नीले रंग से दिखते हैं, लेकिन इतना पानी हमारे लिए पीने लायक नहीं है। मैडम, हम सिर्फ मीठा पानी ही पी सकते हैं। रंजू बोली, हाँ, हम सिर्फ मीठा पानी ही पी सकते हैं। मैडम जी ने समझाते हुए कहा, उपलब्ध कुल जल का सिर्फ जीरो पॉइंट थ्री प्रतिशत पानी का उपयोग ही पीने के एवं अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कर सकते हैं, क्योंकि शेष जल महासागरों, बर्फ छत्रक, भूमिगत जल, नदियों, झीलों, नदियों, जलाशय, वायुमंडल आदि में समाहित है, जिसकी प्रत्यक्ष रूप से दोहन व प्रयोग संभव नहीं है। उन्होंने अपने पास के किताब निकाल कर बच्चों को दिखाई तालिका, जिसमें तालिका बनी थी। जल का वितरण प्रतिशत में, बर्फ का नाइन्टी थ्री परसेंट, बर्फ क्षेत्र ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट, वायुमंडल में ज़ीरो पॉइंट कुछ इतने परसेंट को यहाँ पे दिखाया गया हुआ है।
इस चलती हुई बस में हम सब सब सबके पीने के लिए सिर्फ इतनी ही दो थर्मस में तो पानी है। जुबैदा थर्मस सामने करती हुई बोली। हाँ मैडम बोली, इस थर्मस में शुद्ध व मीठा पानी है, उसी से प्यास बुझ सकती है। बाहर देखो, उस पुल के नीचे पानी बह रहा है, क्या आप इसे पीना चाहोगे? मैडम ने पूछा। नहीं, यह बच्चों से एक बच्चों ने एक साथ कहा, सभी बच्चों ने। यह पानी तो गंदा है, देखो इसमें कितनी गंदगी बह रही है, मैडम ने समझाया। ठीक वैसे ही पृथ्वी पर जितने भी जल स्रोत हैं उन सभी के जल पी पी नहीं सकते, अर्थात वह पानी हमारे प्यास बुझाने के काम में नहीं आ सकती। इस जल को साफ करके ही पिया जा सकता है। हाँ मैडम, तभी मैं जल बहुत सोच समझ कर खर्च करती हूँ, जुबैदा बोली। बाईस मार्च को जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। इस दिन आप भी विद्यालय मोहल्ले में जागरूकता रैली निकालिए और जल संरक्षण पर चर्चा कीजिए। मीना ने कहा, बरसात में हमें खूब मीठे जल मिलते हैं, लेकिन वह जल भी हम रो हम रोक नहीं पाते। बरसात में जल हमारे छतों से गिरकर नालों, खेतों, नदियों से होता हुआ समुद्र में जाकर मिल जाता है और फिर खारा हो जाता है और पीने लायक नहीं रह जाता। ठीक कह कह रहे हो मीना, मैडम बोली। देखो, नदियों, तालाबों और बरसातों का पानी सूर्य के ताप में बहकर वाष्प में बदलकर आकाश में चला जाता है, फिर ठंडा होकर बादल बन जाता है और फिर जहाँ तहाँ बरसता है। यह चक्र निरंतर चलता रहता है, उसे जल चक्र कहते हैं। बबलू इसका बबलू बोला, इसका मतलब है कि सागरों का जल ही वाष्पित होकर बरसात के माध्यम से हम तक बार बार पहुँचता है। हाँ, सबने सबने सर हाँ में सिर हिलाया। क्रियाकलाप, आप किन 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 उपायों पानी से पानी बेचते हैं बताएँ। चापाकल, कुएँ आदि का पानी बेकार में बर्बाद नहीं होने देना चाहिए। मैं हमेशा इस बात का ध्यान रखता हूँ कि नल की टोटी खुली न रह जाए, पानी बेकार न बहता रहे। इस बात का बड़ मुकेश बोला, हाँ, हम सबको ऐसे ही पानी योग्य योग्य पीने का पानी बचाना चाहिए, इससे भूमिगत जल का स्तर भी बना रहता है। मैडम बोली, ये जल स्तर क्या है, जरा इसे भी समझाइए। इस बार सवाल बच्चों ने नहीं बल्कि खलासी ने पूछा था। मैं बताऊं? बबलू उत्साहित होकर बोला। हाँ बताइए, खलासी बोला। बबलू कहने लगा, बरसात के कुछ जल रिसकर धरती के अंदर चला जाता है, जहां वह मिट्टी की परतों, चट्टानों के छेदों तक फैल जाता है। जहाँ धरती के नीचे फैलकर यह जल क्षेत्र बना लेते हैं। इस जल की ऊपरी सीमा को जल स्तर कहते हैं। खलासी ने सिर में सिर हिलाते हुए अपनी सहमति दी। बोला, बबलू क्या जल स्तर सभी जगह समान होता है? यह प्रश्न मैडम ने किया। नहीं मैडम, जल स्तर की गहराई तो सभी जगह समान नहीं होती, उसकी सिर्फ ऊपरी सतह समान होती है। जल चक्र को यहाँ पे दर्शाया गया है। बारिश के जरिए यहाँ पे बह रही है, वो नदियों में जा रहा है और फिर वाष्पीकृत होकर बादल बन रहा है। ये जल चक्र है। <clears throat> यह स्थान विशेष रूप से मिट्टी, ऋतु या फिर जल के दोहन के अनुसार घटता बढ़ता रहता है। सभी बच्चे बबलू की समझदारी पर दंग थे। बस तेज चल रही चल चली जा रही थी। मैडम ने कहा, बबलू की बात को मैं दिखलाती हूँ। वो कैसे? सबने एक साथ पूछा। खलासी भी गर्दन उठाकर मैडम की ओर देखने लगा। उन्होंने जुबैदा से थर्मस मांगकर एक खाली बोतल पानी भरी। फिर उसने पर्स से तीन चार स्ट्रॉ निकाली और बांटते हुए बोली, पतला पाइप को बोतल में डालकर पी पीजिए। सबने स्ट्रॉ डाली और पानी पिया। धीरे धीरे बोतल में पानी घटता गया। मैडम कहने लगी, देखिए बोतल में पानी बोतल पहले पानी में भरा था। जैसे जैसे हमने जल का पिया उपयोग किया जल घटता गया। फिर इसी तरह जल अब हम अब चाला चापाकल या बोरिंग नलकूप कुआँ जरिए धरती से जल निकालने निकालते हैं तो धरती के भूमिगत जल स्तर बढ़ने के लिए आप क्या क्या करें करेंगे? अंदर जल स्तर घटता है। अगर हम इसी तरह धरती के जल को निकालते रहेंगे तो एक दिन जल स्तर जल का स्तर एक दिन एकदम समाप्त हो जाएगा। पता कीजिए कि विश्व व भारत में किस किस महासागर व जल में जल जल की लवणता सबसे अधिक है। जरा सोचो अगर ऐसा हो तो क्या होगा। अशुद्ध या प्रदूषित जल को शुद्ध करने के तरीकों की एक सूची तैयार कीजिए। जब सब चिंता में पड़ गए। शिल्पा बोली, मैडम जल स्तर बढ़ाने में कोई उपाय नहीं है? हाँ, क्यों नहीं है। हमें पानी की खेती करनी शुरू कर देनी चाहिए। पानी की खेती कहकर खलासी ठहाका लगाकर हंसने पड़ा। बच्चे सोच में पड़ गए। गुजरात से सीखो। गुजरात का काठियावाड़ क्षेत्र एक शुष्क प्रदेश है जहाँ बहुत कम कम या न के बराबर फसलें होती हैं। यहाँ राजेंद्र सिंह द्वारा स्थानीय लोगों के सहयोग से छोटे छोटे नालों पर बिना खर्च के स्थानीय रेत और मिट्टी के छोटे छोटे बांध बनाए, जिससे न केवल सिंचाई के लिए जल उपलब्ध हुआ बल्कि इससे जल जल जमीन के नीचे रिस गया। इससे भूमिगत जल भी बढ़ता गया। उसी के कारण आज उस क्षेत्र में भरपूर फसलें पैदा हो रही हैं। श्री राजेंद्र सिंह ने इस इसी प्रयास के कारण इसे मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। हाँ, इस तरह के प्रयास को वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं। ऐसा होता है अब तो अब तो सबको करना चाहिए। इसका इसका मतलब है कि वर्षा के जल को छोटे तकनीक से रोक लेना चाहिए और पुनः धरती के अंदर भेज देना। बरसात का पानी छतों से गिरकर नालियों में, सड़कों में, खेतों में होता हुआ नदियों तक, फिर नदियों से समुद्र तक पहुंच जाता है। समुद्र में मिलकर यह मीठा जल खारा हो जाता है। हमें बरसात के पानी को नालियों में न जाने न जाने देकर अपने घरों के आसपास छत धरती गड्ढे बनाकर रोक लेने चाहिए। ये जल धीरे धीरे पुनः धरती में समा जाएंगे। मैं ऐसा अपने गांव में करूंगा। सलीमा दृढ़ता से बोली। हम भी करेंगे, सभी ने एक साथ जोर से बोला। शाबाश, लेकिन एक बात समझ में नहीं आई। इस बार शिल्पा बोली। पूछो, मैडम ने कहा। समुद्र का पानी खारा क्यों हो जाता है? मैडम कहने लगी, बरसात का पानी जब तालाबों में खेते हो खेतों से होता हुआ नदियों में बहता है तो अपने साथ मिट्टी, बालू, पत्थर और खनिज व लवण को बहा ले लेता है। फिर यही पानी समुद्र में जा मिलता है। लगातार वाष्पीकरण के कारण जल तो वह वाष्प बनकर ही रह जाता है, जबकि लवण भारी होने के कारण जल जम जाता है। आज समुद्र में जल में औसतन एक किलोग्राम जल में लगभग पैंतीस किलोग्राम नमक घुली हुई है। इसलिए समुद्र का पानी नमकीन खारा हो जाता है। मानसरोवर झील से कई नदियाँ निकलती है, उन नदियों के नाम का पता कीजिए। समुद्र का पानी खारा होता है, जब उसमें नदी का पानी मिलता है तो नदी का पानी भी स्वतः खारा हो जाता है। अब बच्चे समझ रहे थे कि समुद्र के जल का स्वाद नमकीन क्यों होता है। मुकेश बोला, मैडम, बरसात का जल जब मुंह में लेता हूँ तो उसमें कोई स्वाद नहीं होता। मैडम बोली, हाँ, यह तो शुद्ध जल है। सभी बच्चे आपस में बात करने लगे कि सचमुच जल बर्बाद नहीं करना चाहिए। क्या सब भी हम सब भी ऐसा करेंगे? घर लौटकर अखबार में छपे विज्ञापन को पढ़कर मीना पापा के पास गई और पूछा, पापा, झील क्या होता है? पापा मुस्कुराए और बबलू को आवाज़ दी। बबलू हाजिर हो गया। पापा ने दोनों बच्चों को बैठाया और टेलीविज़न के साथ जुड़े डीडी टीवी में एक एक सीडी डालकर डीवीडी में सीडी डालकर रिमोट दबा दी। टीवी पर दृश्य उभरने लगा। दोनों बच्चे ध्यान से देखने लगे। बहुत दूर तक पानी शांत होकर फैला हुआ था। इस इक्के दुक्के नावें चल रही थी। सामने वाली छोर पर एक सड़क नजर आ रही थी। झील के पहले छोर पर कुछ गुम गुमटीनुमा दुकानें थी। कुछ लोग खड़े थे। पापा ने कहा, देखो, यह दूर तक फैला शांत जल भरा एक विशाल गहरा क्षेत्र है। यही झील कहलाता है। यह यह जल का एक बड़ा स्रोत है। जानते हो इस झील का नाम क्या नाम है? पापा ने पूछा। मीना बोली, अच्छा तो बताओ। जी नहीं, मीना बोली, यह नैनी झील है। पापा चौ चौंके, तुमने तुम्हें कैसे जाना? अभी तो अखबार में पढ़ा है। पापा हंसने लगे। बबलू पूछा, बेटा आप क्यों हंस रहे हैं? पापा हंसते हुए बोले, मीना का जवाब ठीक है, लेकिन अपने देश में नहीं और झीलें हैं जैसे वुलर झील, पिछौला झील, लोनार झील, कोलेरू झील, फतेह सागर झील, सांभर झील और डल झील। बच्चों ने पूछा, क्या बिहार में कोई झील है? पापा बोले, हाँ, काबर ताल झील जो बेगूसराय में है, बरेला झील जो लखीसराय में है। लेकिन पापा, मुंबई में भी तो झील है। नहीं बेटा, मुंबई तो सागर है, अरब सागर है। पापा फिर से कहा। उसने अखबार में छपे एक समाचार की ओर इशारा किया जिसमें लिखा था, हिंद महासागर में पोत उतरा है। अच्छा, मैं समझ गया, आप लोग सागर और महासागर के बारे में बात कर रहे हैं। हाँ पापा, इस सागरों का जल नमकीन होता है ना? बिल्कुल। देखिए, पृथ्वी के बड़े भूभाग को अहात जलराशि ने घेरा है। इसका जल हमेशा गतिमान रहता है, जो प्रायः महाद्वीपों से को अलग करता है। महाद्वीप महासागर कहलाता है। महासागरों का एक भाग को सागर कहते हैं, जो प्रायः किसी अवरोध के कारण पूर्ण रूप से महासागर से नहीं मिलता। जब समुद्री स्तर पर हवाएं चलती है तो हलचल से तरंग उत्पन्न होती है। हवाएं जल को ढकेलती है, इनसे ऊपर नीचे होने लगता है, जिसे लहरें कहते हैं। एक लहर दूसरी लहर से जन्म देती है और इस तरह के जल धक्का देकर तक पहुंच पहुंचती है। यही कारण है कि सागरों महासागरों का जल हमेशा गतिमान होता है। पापा, याद है पूरी के समुद्र तट पर किस तरह नहाते समय हमारे चप्पल लहरों में गुम हो गए थे और फिर वापस भी मिल गए थे। हाँ, समुद्री लहरों के साथ बहुत ही मनोरंजक होता है। वे किसी वस्तु को ले जाती है, फिर लहरों के साथ तट पर वापस कर देती है। हाँ पापा, ऐसे लहरों को लहरें के कारण क्या होता है? क्या तुम लोगों को कुछ सागरों के नाम बता सकते हो? बबलू बोला, हाँ, अरब सागर, आर्कटिक सा, आर्कटिक सागर, काला सागर, लाल सागर। शाबाश, पापा ने बबलू की पीठ थपथपाई। मीना बोली, तो महासागरों के नाम भी सुन रखे हैं, बताऊं? हाँ हाँ बताओ। प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर और आर्कटिक महासागर। अब बस भी करो, मुझे ऑफिस जाना है, तुम लोगों को भी स्कूल जाने का समय हो गया, पापा ने कहा। दोनों बच्चे स्कूल के लिए तैयार हो होने लगे। मीना और बबलू आज बहुत खुश थे क्योंकि उन्हें सागरों महासागरों के बारे में पापा ने ढेर सारी बातें बताई। दोनों स्कूल पहुंचे। कक्षा होने में देरी थी। बबलू अपने दोस्तों को सागरों की लहरों के बारे में बताने लगा। बबलू की बातें सुनकर मुकेश बोला, सागरों में उठने वाले ज्वार भाटा के बारे में कुछ बताओ ना। ज्वार भाटा? अब तो सब चुप। सबने फैसला लिया कि भूगोल की कक्षा में यह बात रखी जाएगी। लंच के बाद भूगोल की कक्षा में सबने मैडम के सामने यह प्रश्न रखा। मैडम बहुत खुश हुई। उन्होंने कहा, बरसों पहले एक फिल्म आई फिल्म आई थी ज्वार भाटा, पहले उसकी कहानी सुना देती हूँ। सब बच्चे ध्यानमय होकर होकर बैठ गए। मैडम ने कहना शुरू किया, ज्वार भाटा फिल्म में हीरो दिन भर खूब मेहनत करके पैसे कमाता है और शाम होते ही उसके ढेर सारे पैसे जमा हो जाते हैं। वह अमीरों की तरह खर्च करता है। सुबह तक उसके पैसे खर्च हो जाते हैं, वह फिर गरीबों की तरह हो जाता है। मतलब शाम में अमीर, सुबह में गरीब। ठीक ऐसे ही कुछ समुद्र के ज्वार भाटा का हाल है। समुद्र की लहरें सर्वाधिक ऊंचाई तक उठकर तट के बड़े बड़े हिस्सों को डुबो देती है तो उसे ज्वार कहते हैं और लहरें जब अपने न्यूनतम स्तर तक आकर तट से पीछे चली जाती है तो उसे भाटा कहते हैं। यह यह प्रतिदिन दो बार होता है। दीर्घ एवं लघु ज्वार के समय सूर्य और चांद की स्थिति। सूर्य लघु ज्वार पृथ्वी अमावस्या का चांद, पूर्णिमा का चांद, पृथ्वी कृष्णाष्टमी का चांद और शुक्लाष्टमी का चांद लघु ज्वार। ये दीर्घ ज्वार है, लघु ज्वार इसी स्थिति में होता है जब एक सीध में हो पूर्णिमा का चांद, पृथ्वी और अमावस्या का चांद। लेकिन लहरों का ऐसी ऊंचाई तक उठना और फिर पीछे हट जाना क्यों होता है? बबलू ने पूछा। ऐसा सूर्य एवं चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होता है। जब चंद्रमा समुद्र के निकट आ जाती है तो चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण से उसका जल ऊंचाई की ओर चढ़ता है, यही ज्वार है ज्वार है उतरता हुआ उसे भाटा कहते हैं। समुद्र में हर स्थान पर लगभग चौबीस घंटे में दो बार उतार चढ़ाव होता है। मैडम, जब ज्वार आते होंगे तो समुद्र के अंदर की ढेर सारी मछलियाँ भी तट पर आ जाती होंगी, सीमा ने प्रश्न किया। बिल्कुल, मछलियों के अलावा सीप, घोंघे, मिट्टियाँ, बालू सभी तट पर आ जाते हैं। लेकिन ज्वार के समय समुद्र की लहरें तट के किनारे कई नौकाएं भी खींच कर अंदर तक अंदर तक ले जाती है। इससे जान माल की भी हानि होती है। बाप रे, तब तो मैं समुद्र के किनारे नहीं जाऊंगा, मीना डरते हुए बोली। नहीं नहीं, इसमें डरने की बात नहीं है, सावधानी रखने की बात है, मैडम ने सीमा को हौसला बढ़ाया। मैडम सभी जोर से बोले, अब हम समुद्र तट पर जाएंगे, बालू में खेलेंगे, लहरों पर गेंद।
गेंदें फेंकेंगे।